Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम अपना इकाई आठ हिंदी नाटक पढ़ रहे हैं और इसमें हमने भारतेंदु हरिश्चंद्र का जो नाटक है अंधेर नगरी उसके बारे में पढ़ लिया था। तो आज हम पढ़ेंगे भारत दुर्दशा और इसकी कथावस्तु, इसका विषय और इसके रचना वर्ष, उद्देश्य के बारे में हम जानेंगे। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। दोस्तों, हम सब लोग जानते हैं कि आज के दिन एपीजे अब्दुल कलाम जो पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं हमारे, उनका बर्थ एनिवर्सरी है। तो उनकी एक कोटेशन मैं आपके बीच में लेकर आया हूँ। देखिए ये क्या कहते थे, विद्यार्थियों के लिए प्रेरणा स्रोत कहे जाते हैं एपीजे अब्दुल कलाम। अपने मिशन में कामयाब होने का सिर्फ एक ही रास्ता है, किसी भी काम को पूरी लगन के साथ करो। ठीक है, तो एपीजे अब्दुल कलाम ये कहते हैं, देखिए अपने अगर कोई भी मिशन पूरा करना है आपने तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको पूरी लगन के साथ करना पड़ेगा। तो यही हमारा लक्ष्य है दोस्तों, एक महीना एक लक्ष्य जेआरएफ, और इसी इनकी कोटेशन को आत्मसात करते हुए हम आज के लेक्चर की शुरुआत करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं भारत दुर्दशा नाटक के बारे में कि इसका रचनाकाल कब है, क्या-क्या चीज़ें इसमें प्रमुख है। और इस वाली स्लाइड में ही दोस्तों बहुत सारे आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। रचनाकार इसके भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं और रचनाकाल की अगर बात करें तो इसका जो रचनाकाल है वो है अठारह सौ अस्सी, जबकि अंधेर नगरी के बारे में जब हम पढ़ रहे थे तो उसको लिखा इन्होंने अठारह सौ इक्यासी में। हालांकि आप देखेंगे भारत दुर्दशा का जो रचनाकाल है वो कुछ एक किताबों में आपको अठारह सौ पचहत्तर भी मिलेगा, लेकिन सर्वमान्य जो मत है वो है अठारह सौ अस्सी। ठीक है, फिर आता है कि ये किस प्रकार का है। तो इससे पहले हमने अंधेर नगरी के बारे में पढ़ा, अंधेर नगरी था एक प्रकार का प्रहसन, जबकि ये जो आपका भारत दुर्दशा है, देखिए ये क्या है, ये है नाट्य रासक। तो प्रकार क्या है इसका, नाट्य रासक। तो ये नाट्य रासक इसको किसने कहा है, ये कहा है भारतेंदु ने स्वयं माना इसको कि ये क्या है, नाट्य रासक है। ठीक है, अब नाट्य रासक क्या है, क्या है ये हम विस्तार से पढ़ेंगे जब हम अपना काव्यशास्त्र के बारे में देखेंगे। वहां पर दृश्य काव्य है उसको दो भागों में बांट बांटा गया है, एक है आपका रूपक, दूसरा है उपरूपक। रूपक के दस भेद हैं, जबकि उपरूपक उपरूपक के कितने हैं, अठारह भेद हैं। तो उन्हीं अठारह भेदों में से एक जो भेद है वो है नाट्य रासक। तो उसमें इन्होंने माना है किसको, भारत दुर्दशा को, कि ये नाट्य रासक है। क्लियर है। आगे अब हम पढ़ लेते हैं कि हिंदी का ये प्रथम मौलिक राजनीतिक नाटक है। तो देखिए अगर इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि हिंदी का प्रथम मौलिक राजनीतिक नाटक कौन है, तो हमारा उत्तर होगा भारत दुर्दशा। ठीक है, देशवत्सलता के उद्देश्य से लिखा गया समाज संस्कारक नाटक। तो देखिए देशभक्ति की भावना से ही ये इनका जो नाटक है भारत दुर्दशा लिखा गया है, और साथ ही साथ समाज संस्कारक या यूं कहें समाज सुधारक ये नाटक है। और रीतिकालीन कवियों के बाद एक नए विचार के साथ इन्होंने लिखना शुरू कर दिया और जो एक तरीके से नवजागरण का संदेश देता है हमें भारत दुर्दशा, न सिर्फ रुलाने के लिए विवश करता है। ठीक है, आगे देखिए, विषय भारतवर्ष की तत्कालीन परिस्थिति का चित्रण व अंग्रेजी राज्य की अप्रत्यक्ष निंदा, अंग्रेजी राज्य में भारत की दुर्दशा का निरूपण। तो ये इसका केंद्रीय विषय देखिए, भारतवर्ष की तत्कालीन परिस्थिति का चित्रण करना व साथ ही साथ अंग्रेजी राज्य की अप्रत्यक्ष रूप से निंदा करना भी था, है ना। व्यंग्य एक तरीके से इन्होंने भारतीयों पर भी कसा है और दूसरे जो हमारा अंग्रेजी शासन था उस वक्त का, उस पर भी इन्होंने क्या किया है, व्यंग्य कसा है। अंग्रेजी राज्य में भारत की दुर्दशा का निरूपण। तो ये कुछ एक इसके प्रमुख विषय हैं जो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। क्लियर है। फिर आता है कि ये किस शैली में लिखा गया है। तो देखिए, जो भारत दुर्दशा नाटक भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने लिखा है, ये लिखा है इन्होंने प्रतीकात्मक शैली में, और ये दुखांत नाटक है। मतलब इसका अंत कैसे होता है, दुखद इसका अंत माना जाता है, जहाँ पर जो भारत है वो क्या है, खुद को कटार मार लेता है और आत्मघात करके आत्महत्या कर लेता है। तो इस प्रकार भारत जो है अंत में क्या होता है, उसमें निराश दिखता है। इसलिए ये क्या कैसा नाटक है, दुखांत नाटक है। और प्रत्येक जो इसके पात्र हैं वो किसी न किसी चीज़ के प्रतीक हैं। कोई अंग्रेजी राज का प्रतीक है, तो कोई भारत का प्रतीक है, तो कोई बेरोजगारी वगैरह, भुखमरी इत्यादि, इन सब चीज़ों का क्या है, प्रतीक है। तो इसलिए इसको प्रतीकात्मक शैली में लिखा गया, दुखांत नाटक कहा जाता है। क्लियर है। फिर आता है कि अंधेर नगरी की भांति इस नाटक में भी कितने अंक हैं, छः अंक हैं। तो देखिए, छः अंकों में इन्होंने अंधेर नगरी भी लिखा था और इस नाटक में भी इन्होंने कितने अंक रखे हैं, छः अंक रखे हैं। और अगर रसात्मकता की बात करें तो देखिए इसमें कौन सा रस प्रधान है, करुण रस प्रधान है, जबकि हास्य, श्रृंगार, वीर इत्यादि रसों का भी इसमें क्या है, समावेश है। तो बिल्कुल नवीन ढंग से भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इस नाटक को रचा है। क्लियर है। ये तो होगी भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाटक भारत दुर्दशा, भारत दुर्दशा के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं कि इसके जो प्रमुख पात्र कौन कौन से हैं। तो देखिए इसमें लगभग 18-19 के आसपास पात्र हैं, उनमें से जो प्रमुख हैं वो मैंने आपके बीच में यहाँ पर रख दिए हैं। सबसे पहले इसका जो पात्र है देखिए वो भारत, भारत नायक के रूप में है, जो अत्यंत कमजोर चरित्र है, वह अपनी दीनहीन दशा पर रोता है। तो पहला जो पात्र है देखिए, जो इसका नायक भी है वो कौन है, भारत है, है ना, और बहुत कमज़ोर है। वो इसलिए कमज़ोर है क्योंकि भारत की जो स्थिति है वो एक तो अंग्रेज़ों ने पहले से ही ख़राब कर दी थी, और ऊपर से हमारे जो भारतवर्ष में जो लोग हैं वो क्या है, आलस्य, दुख, दरिद्र और आपसी जात पात, ठीक है, बहुदेववाद इत्यादि जो भी गलत चीज़ें हैं उन्होंने घेर लिया है भारत को, इसलिए वो क्या है, निराश है और अपनी दशा पर क्या है, रो रहा है। फिर आता है भारत दुर्देव, ये एक शक्तिशाली खलनायक या प्रतिनायक के रूप में है। तो ये किसका है, शक्तिशाली खलनायक, मतलब विलन का काम करता है ये इसमें, है ना, भारत दुर्देव। और ये किसका है, अंग्रेजी शासन का प्रतीक है। ठीक है। फिर है सत्यानाश, आलस्य, मदिरा, अंधकार, निर्लजता भारत दुर्देव के सहयोगी के रूप में भारत की जान निकालने हेतु उसे चारों ओर से घेर लेते हैं। तो देखिए भारत दुर्देव के जो सहयोगी कौन कौन से हैं, सत्यानाश, आलस्य, मदिरा, अंधकार और निर्लजता। तो ये हैं जो दुर्देव का साथ देते हैं। ठीक है, मतलब भारतीयों में ये चीज़ें हैं। ठीक है, तभी जो है वो हमारे ऊपर जो अंग्रेज़ हैं राज करने के लिए सक्षम है। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए भारत भाग्य। ये भारत को बार बार जगाने की चेष्टा करता है पर वह सफल नहीं हो पाता। यह भारत का क्या है, सहयोगी चरित्र है। तो देखिए पहले हमने सहयोगी चरित्रों की बात की जो भारत दुर्दैव के थे, इसमें अब जो भारत भाग्य है ये भारत का ही सहयोगी चरित्र है या पात्र है। अन्य जो पात्र हैं इसमें देखिए योगी है, जिससे हमारे नाटक की शुरुआत होती है, लावनी गाकर वो करता है। फिर उसके बाद सभापति आता है, फिर बंगाली, परदेशी, दूरदेशी, एडिटर, कवि, फौजदार, आशा, डिसलॉयलिटी इत्यादि। तो ये इसके अन्य पात्र हैं और इनके जरिए हमारा पूरा का पूरा जो नाटक है वो आगे चलता रहता है। तो ये तो होगी प्रमुख पात्रों की बात। हो सकता है इन पात्रों के बारे में पूछ लिया पूछ लिया जाए कि कौन सा पात्र किस नाटक का है, तो इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है। हालांकि इस वाले नाटक से हमें बहुत सारे जो पात्र हैं वो एकदम से याद आ जा हो जाते हैं, क्योंकि इसमें प्रतीकों के रूप में देखिए सत्यानाश, आलस्य है ना, तो ये क्या है, ये एक तरीके से प्रतीक हैं। ठीक है, भारत हो गया है ना, तो इसको आप याद इजीली रख सकते हैं। अब हम देख लेते हैं भारत दुर्दशा का जो नाटक है उसका संक्षेप में जान लेते हैं कि क्या है, एक तरीके से उसकी समीक्षा या उसका सार या यूं कहें उसका जो कथ्य एवं उद्देश्य क्या है, इसके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए जो पहला अंक अगर हम बात करते हैं, नाटक के प्रथम अंक में योगी लावणी गाकर भारतीय राजाओं की पारस्परिक फूट और कलह को व्यक्त करता है और साथ ही वह भारत के प्राचीन गौरव का उल्लेख भी करता है। लेखक ने नाटक का प्रारंभ अत्यंत भव्य एवं प्रभाव उत्पादक ढंग से किया है। तो देखिए पहले नाटक में क्या कह रहा है कि इसमें जो योगी होता है वो लावणी गाकर, ज़्यादातर इसमें क्या है, इस नाटक में गीतों का ही समावेश आपको देखने को मिलता है। इसमें संवाद गीतों के रूप में ही दर्शाए गए हैं, बहुत कम है। अगर आपको इसका जो पीडीएफ चाहिए होगा तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो अभी हम बात कर रहे हैं इसका जो प्रथम अंक है उसकी। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है कि भारतीय जो राजा थे उनकी पारस्परिक फूट और कलह को व्यक्त किया गया है और साथ ही भारत के अतीत का जो है इसमें गौरवगान किया गया है। तो लेखक ने नाटक का प्रारंभ भव्य और प्रभाव प्रभावोत्पादक ढंग से किया है। जैसे देखिए क्या कहता है वो सबसे पहले ही, रोबहूँ सब मिली के आवहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा न देखी जाई। मतलब आओ सब मिलकर भारत की दुर्दशा पर आंसू बहाओ, अब हमसे भारत की दुर्दशा नहीं देखी जाती। तो पहले ही अंक में क्या दर्शाया गया है कि सब लोगों से आह्वान कर रहे हैं कि वो मिलकर क्या करें, आंसू बहाएं भारत की दुर्दशा पर। फिर आता है आपका दूसरा अंक, इसमें भारत अपनी दुख भरी गाथा को वर्णित करते हुए मूर्छित होता दिखाया गया है। तो देखिए दूसरे अंक में क्या होता है कि जो भारत है वो अपनी जो स्थिति है, जो उसकी दयनीय स्थिति हो गई है, उसके बारे में वो बताता है और मूर्छित होता है। और इसी के अंत में ही क्या हो जाता है कि आशा और निर्लजता दो जो हैं वो साथ में आती हैं और मूर्छित भारत को उठाकर भीतर ले जाती है। ठीक है, तो ये दूसरे अंक में होता है। तो यहाँ से आपको इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि आशा और निर्लजता भारत दुर्दशा के किस पात्र या किस अंक में आती हैं। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा द्वितीय अंक, ठीक है। इसी तरीके से अन्य जो पात्र हैं उनका आगमन कहाँ पर होता है, इसके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। तृतीय अंक है देखिए, इसमें क्या होता है, जिसका नाम है भारत दुर्दैव, जो अंग्रेज का प्रतीक है। जो मैंने पहले भी बता दिया था आपको जब हम पात्रों के बारे में पढ़ रहे थे कि जो भारत दुर्दैव है वो किसका प्रतीक है, अंग्रेजों का प्रतीक है। और इसकी वेशभूषा भी अजीब है, आदि हिंदू आदि मुस्लिम, मतलब इसने क्या कर दिया है, हिंदू और मुसलमानों को अपने बहकावे में ला दिया है, ठीक है। और यह भारत दुर्दैव ही भारत की दुर्दशा का कारण है। और यही जो दुर्दैव है देखिए, यही भारत की बुरी स्थिति का क्या है, कारण माना गया है। फूट, डाह, लोभ, भय, दुर्भिक्ष, अतिवृष्टि, स्वार्थपरता, अनावृष्टि आदि के सहयोग से और अपने सेनापति सत्यानाशी की सहायता से भारतीयों के धन, बल और विद्या का विनाश करता ये दिखाया गया है। तो देखिए ये तीसरे अंक में ये सारी चीज़ें बताई गई है कि ये जो भारतीय दुर्दैव है बड़े ही अभिमान से भारत को हीन और विपन्न अवस्था का वर्णन करता है, ठीक है। और इसके बाद जो भारत दुर्दैव है वो अपने फौजदार जो सत्यानाश अपने साधारण सैनिकों को नादिर शाह, चंगेज और तैमूर आदि बनाते हैं और साथ ही भारत के निजी दोषों का भारत भारत दुर्दैव के सैनिकों के रूप में वर्णन किया गया है। तो देखिए इसमें जो प्रथम कारण धर्म को माना गया है, जिसके कारण भारत का पतन हुआ है, मतलब अपने अपने धर्म को श्रेष्ठ मानने वाले लोगों की वजह से ही भारत का कहीं ना कहीं क्या हुआ है, पतन हुआ है, वो पीछे की ओर गया है, गर्त की ओर गया है। अन्य कारणों में अगर हम, अगर हम बात करें तो इसमें देखिए वो जातिगत भेदभाव है, वर्ण व्यवस्था है, बाल विवाह निषेध, विधवा विवाह, समुद्र यात्रा निषेध को माना गया है। तो ये बहुत सारे कारण हैं जो भारत की स्थिति को खराब करने में सक्षम हैं, ठीक है। अगला जो इसका अंक है देखिए चतुर्थ अंक, इसमें भारतवर्ष की विभिन्न कुरीतियों का उल्लेख करते हुए बताया गया है कि इन्हीं के कारण भारत की दुर्गति हो रही है। ये है रोग, आलस्य और मदिरा, निर्धनता, अविद्या, बहुदेववाद, छुआछूत, कलह, मोह इत्यादि। ये जो दोष रूपी पात्र हैं ये देश का विनाश कर रहे हैं। तो यहाँ पर भारतेंदु ने देखिए पूरे का पूरा एक व्यंग्य कसा हुआ है पूरे भारतीयों के ऊपर, जो क्या कर रहे हैं, जो रोग और आलस्य में डूब में बैठे हैं, ठीक है, आलसी व्यक्ति हैं, मतलब अपने देश की सही स्थिति के लिए वो कुछ नहीं कर रहे हैं, कुछ मदिरा में है, कुछ निर्धनता, मतलब इस तरीके से जकड़ लिया है हम लोगों को कि हमारा जो देश है वो इन सब चीज़ों से भर गया है। रोग, आलस्य, मदिरा, निर्धनता, अविद्या, बहुदेववाद, कोई अपने में ही है, है ना, कोई दूसरे धर्म को मान रहा है, कोई दूसरे देवी देवता को मान रहा है, कोई छुआछूत में विश्वास कर रहा है, हिंदू हिंदू को ही काट रहा है, ठीक है। तो इस तरीके की ये जो कलह है, मोह है, इन सब के कारण ही भारत का क्या हुआ है, विनाश मानते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो इस अंक में भारत दुर्दैव रोग, आलस्य, मदिरा और अंधकार को क्रमशः भेजता है। तो इसमें आप देखते हैं कि जो भारत दुर्दैव है वो एक एक करके उन सबको भेजता है। सबसे पहले भारत दुर्दैव जो रोग को भेजता है, रोगों के जरिए वो भारत का शोषण करता है, है ना, आलस्य, मदिरा, अंधकार और ये सारी चीज़ें क्या है, यही देश को जो है गर्त की ओर ले जाने में सक्षम हैं। इनसे प्रभावित अकर्मण्य अकर्मण्य जनता का दयनीय चित्र उपस्थित किया गया है। क्लियर है? तो ये था चौथा अंक। पांचवें अंक में देखिए क्या होता है कि घर पर बैठकर राजनीति चलाने वाले जो संभ्रांत शिक्षित समुदाय के लोगों का चित्रांकन है। इसमें सभी वर्ग के लोग हैं, जैसे संपादक हो गया, कवि हो गया, बंगाली तथा महाराष्ट्रीय महाशय। तो ऐसे लोग जो देश के बारे में थोड़ा बहुत करते हैं प्रयास कि देश को इस गर्त से निकालना है, ऐसे लोगों का वर्णन पांचवें अंक में मिलता है, जहां पर जो जैसे आपके संपादक, कवि वगैरह वगैरह, राइटर वगैरह हो गए हैं, है ना, वो भी इसमें दिखते हैं। तो यहाँ पर वो अलग अलग तरकीबें करते हुए दिखाई देते हैं। कुछ ये कहते हैं कि हम इनकी तरह कोट पतलून पहनेंगे ताकि ये हमें पहचान ना पाएँ और हम इनसे बच जाएं, जबकि कुछ एक कवि ये कहता है कि मैं, संपादक ऐसा कहता है कि मैं इनके बारे में कुछ अच्छा लेख लिखूंगा। ठीक है, तो इस तरीके से वो ये सारी चीज़ें कर रहे होते हैं। और इस अंक में ही भारतीय समाज के पढ़े लिखे सभ्य लोगों की एक कमेटी बनती है। जब ये कमेटी बना लेते हैं और यह कमेटी भारत को अपनी वैश्विक दासता से मुक्ति दिलाने हेतु प्रयास करती है। किंतु उसी वक्त क्या होता है, जो अंग्रेज शासक डिसलॉयलिटी है, डिसलॉय डिसलॉयलिटी नामक इंग्लिश पॉलिसी एक्ट की हाकिम इच्छा नामक दफा के अंतर्गत सबको पकड़कर बंदी बना लेते हैं। मतलब जो भी इस तरीके के प्रगतिशील लोग हैं, हाकिम इच्छा मतलब जो हुकूमत के लोग हैं, हाकिम हैं, है ना, उनकी इच्छा नामक जो धारा उनके ऊपर लगा दी, दी जाती है कि उनकी इच्छा ऐसी नहीं है कि आप जो है देश के लिए अच्छा काम करें, इसलिए उनको सबको पकड़कर क्या कर दिया जाता है, बंदी बना लिया जाता है पांचवें अंक में। ठीक है, फिर आता है आपका आखिरी और छठवां अंक। इस अंक में भारत अपने भाग्य को अचेत एवं मूर्छित अवस्था में देखकर उठाने की चेष्टा करता दिखाई पड़ता है, किंतु जब अपने भाग्य को नहीं जगा पाता तो निराश होकर अपनी छाती में कटार मार लेता है। जब जो भाग्य को वो नहीं जगा पाता तो ऐसी स्थिति में वो निराश हो जाता है और वो खुद ही आत्महत्या कर लेता है और यहीं पर नाटक समाप्त हो जाता है। तो इस प्रकार यह एक दुखद नाटक या दुखांत नाटक के रूप में हमारे सामने आता है। तो अगर इसकी बात करें तो बहुत ही उद्देश्यपूर्ण और प्रासंगिक नाटक है। इसका उद्देश्य न सिर्फ हमें रुलाना है, बल्कि रोने के ज़रिए क्या करना है, जागृत करना भी है। तभी तो आपको जगह जगह पढ़ने को मिलेगा कि सब मिलकर क्या हो जाओ, एक तरीके से जाग जाओ, है ना, ये आपको देखने को इसमें मिलेगा। तो जागरण का ही इसमें उद्देश्य भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के द्वारा दिया गया है और बेहद प्रासंगिक नाटक है ये। आज भी प्रासंगिक इसलिए है क्योंकि आज भी हमारे देश में जातिवाद, हिंसा, ये सारी चीज़ें विद्यमान है। ठीक है, तो उस वक्त भारतेंदु हरिश्चंद्र ने ये बात कह दी थी और आज भी ये हमारे समाज में घट रही है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो इनका भारत दुर्दशा नाटक है ये बहुत प्रासंगिक नाटक है। तो ये था भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक। अब देखिए, जो मैंने आपको पहले बताया कि भारतेंदु हरिश्चंद्र ने इसको छः अंकों में रखा है। पहले अंक में क्या चीज़ें हैं वो मैंने आपको एक स्लाइड के ज़रिए बता रहा हूँ। मंगलाचरण है, मतलब पहला अंक है जो देखिए उसका स्थान है वीथी, एक योगी गाता है लावनी, ठीक है। तो नीचे वही चीज़ है देखिए, रोवहु सब मिली के आबहु भारत भाई, हा हा भारत दुर्दशा देखी ना जाई। वहीं अगर दूसरा अंक देखें तो दूसरे अंक में स्थान है शमशान, टूटे मंदिर और कौआ कुत्ता सियार। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि कौआ कुत्ता सियार घूमते हुए अस्थि इधर उधर पड़ी है, ये किस दृश्य में है, तो ये दूसरे अंक में है, ठीक है। फिर तीसरा अंक है, इसका स्थान मैदान है, फौज के डेरे दिखाई पड़ते हैं, भारत दुर्दैव इसमें आता है, तो भारत दुर्दैव का आगमन होता है तीसरे अंक में। फिर चौथा अंक में इसमें कमरा है, अंग्रेजी सजा हुआ और मेज कुर्सी लगी हुई है, कुर्सी पर भारत दुर्दैव बैठा है। तो सबसे पहले वो एक एक करके यहाँ से भेजता है ना, तो सबसे पहले रोग का प्रवेश होता होता है, तो मतलब इन चीज़ों को वहाँ से वो भेजता है, ठीक है। फिर उसके बाद जो पांचवा अंक है देखिए, स्थान किताब खाना है, यहाँ पर सब जो सभ्य लोग हैं वो बैठे होते हैं, लेकिन उनको बंदी बना लिया जाता है। और आखिरी जो अंक है, स्थान गंभीर वन का मध्य भाग और भारत एक वृक्ष के नीचे अचेत पड़ा है और भारत भाग्य वहाँ पर क्या करता है, प्रवेश करता है, ठीक है। तो इस तरीके से इस नाटक का यहाँ पर समापन हो जाता है। और भारत दुर्दशा के संबंध में देखिए प्रमुख विद्वानों ने अलग अलग कथन कहे हैं। इसमें सबसे पहले रामविलास शर्मा देखिए क्या लिखते हैं, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना हो सकती है कि किस विद्वान ने भारत दुर्दशा के लिए क्या कहा है। तो रामविलास शर्मा लिखते हैं कि भारत दुर्दशा में उन्होंने या भारतेंदु जी ने पढ़े लिखे लोगों को भी अकेले कुछ कर सकने में असहाय दिखलाया है, तो ये कहते हैं रामविलास शर्मा। जबकि भारतेंदु हरिश्चंद्र देखिए खुद क्या कहते हैं इसको कि भारत दुर्दशा देशवत्सलता का नाटक है, मतलब देश प्रेम की भावना से ओतप्रोत नाटक है। और सिद्धनाथ कुमार कहते हैं कि भारत दुर्दशा नाटक की मूल चेतना नैराश्य ही नहीं है, जागरण भी है। यह भारत भाइयों को रुलाने का नाटक नहीं है, रुलाकर जगाने का नाटक है। तो ये कहते हैं सिद्धनाथ कुमार कि ये रुलाने का नाटक नहीं है बल्कि रुलाकर जगाने का नाटक है। तभी तो आपको जगह जगह दिखेगा कि इसमें जाग जाओ का संदेश, जागने का संदेश भारतेंदु हरिश्चंद्र अपने पात्रों के माध्यम से देखने देते हुए नजर आते हैं। तो ये था दोस्तों भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक भारत दुर्दशा। अगर आपको इसमें कुछ एक डाउट्स हैं या कुछ एक अन्य इसमें चीज़ें हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।